तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Samrat Academy में। तो दोस्तों मेरा नाम आकाश और फाइनली आज आप लोगों का टेस्ट है Science का, और इस Science को टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो आप लोगों को टेस्ट बहुत अच्छी तरीके से देना है, जितने भी क्वेश्चन कराऊंगा सारे क्वेश्चन को कर डालना अभी सही आंसर के साथ, क्योंकि एग्जाम बहुत नज़दीक है, सारे क्वेश्चन से आप लोगों को याद भी होंगे, तो टेस्ट बहुत अच्छे से दीजिएगा। चलिए टेस्ट स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूँ आप लोगों को कि अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, ताकि आपके फ्रेंड जो वो भी इस टेस्ट को दे पाएँ और वो भी अपना स्कोर जाँच कर पाएँ कि हाँ मैं कितना आ रहा है, चाहे मैंने अब तक कितना पढ़ा है, मैं सही आंसर दे पा रहा हूँ कि नहीं दे पा रहा हूँ। ठीक है स्टूडेंट, चलिए मैं क्वेश्चन स्टार्ट करता हूँ। आज का टेस्ट प्रारंभ होने वाला है, बहुत ही अच्छे तरीके से टेस्ट दीजिएगा स्टूडेंट। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला दिखाता हूँ। पहले हम लोग बहुविकल्पीय महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखेंगे, पहले उसका टेस्ट लेते हैं। देखिए बहुविकल्पीय प्रश्न आ गया आपको हम स्क्रीन पे, और चलिए मैं क्वेश्चन पढ़ लेता हूँ, पहले इस स्लिप को हटा दूँ मैं। देखिए क्वेश्चन बहुत स्पष्ट रूप से आपको दिखाई दे रहे होंगे। क्वेश्चन नंबर पहला स्टूडेंट ये बोल रहा है यहाँ पे कि किसी शब्दकोश में पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे। देखिए बहुत ही प्यारा प्रश्न है, कह रहा है कि किसी शब्दकोश में, किसी शब्दकोश में पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे बताइए। 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक उत्तल लेंस करेंगे कि 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक अवतल लेंस, कि 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक अवतल लेंस, कि 5 सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक उत्तल लेंस। चलिए स्टूडेंट बताइए, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, जल्दी से आप इसका उत्तर बताइए क्या होगा इसका सही आंसर इन चारों ऑप्शनों में से। किसी शब्दकोश में पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे, जल्दी से फास्ट रिप्लाई कीजिए। वेट कर रहा हूं मैं आपके कमेंट का, और कमेंट आना शुरू हो गया है। I hope आप लोगों ने सही उत्तर दे रहे हैं। चलिए मैं भी आपको सही उत्तर बता देता हूँ इसका सही आंसर क्या होगा कि किसी शब्दकोश में पाए गए छोटे अक्षरों को पढ़ते समय आप निम्न में से कौन सा लेंस पसंद करेंगे। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा क्या कि पचास सेंटीमीटर फोकस दूरी का कौन सा लेंस, अवतल लेंस का प्रयोग करेंगे। जितने लोगों ने ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का दिया है बिल्कुल सही आंसर उन लोगों का है। ठीक है, एक नंबर पक्का हो गया उन लोगों का। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्लियर होता हुआ यहाँ पे, तो हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर दूसरे की ओर। देखिए बहुत ही प्यारा प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर दूसरा है। देखिए क्वेश्चन नंबर दूसरा स्टूडेंट ये बोल रहा है यहाँ पे कि प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। बताइए, आप बताइए स्टूडेंट कि प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है लाल रंग के लिए कि पीले रंग के लिए कि हरे रंग के लिए कि नीले रंग के लिए। बताइए, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, जल्दी से फटाफट इसका उत्तर बताइए क्या होगा इन चारों ऑप्शन में से इसका सही आंसर। ठीक है, प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम होता है, जल्दी रिप्लाई करके बताइए, लाल रंग के लिए कि पीले रंग के लिए कि हरे रंग के लिए कि नीले रंग के लिए। जल्दी बताइए स्टूडेंट क्या होगा इसका सही आंसर। I hope आप लोगों ने आंसर बताना शुरू कर दिया, बहुत लोगों ने सही आंसर बताया इसका। चलिए मैं भी इसका सही आंसर बता देता हूं कि ताकि आप लोग मेरे आंसर से मैच करा लीजिए कि हाँ आपका आंसर सही है या गलत है। तो प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे जो कम होता है स्टूडेंट वो लाल रंग के लिए होता है। किस रंग के लिए? लाल रंग के लिए। ठीक है, प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे कम लाल रंग के लिए होता है। जितने लोगों ने ऑप्शन ए दिया है बिल्कुल उनका आंसर सही है, हंड्रेड परसेंट सही है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा यहाँ पे क्लियर होता हुआ।
इसी के साथ बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर। देखिए बहुत ही प्यारा प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर तीसरा है और ये क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पे कि फ्लोएम द्वारा भोजन का स्थानांतरण होता है। ठीक है, फ्लोएम द्वारा भोजन का स्थानांतरण होता है सुक्रोज के रूप में कि प्रोटीन के रूप में कि हार्मोन्स के रूप में कि वसा के रूप में, बताइए। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। इन चारों ऑप्शन में से बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। जल्दी से टिक कीजिए और इसका सही आंसर चूज करके बताइए कि ऑप्शन ए कि ऑप्शन बी कि ऑप्शन सी कि ऑप्शन डी होगा सही आंसर। जल्दी बताइए कि भोजन फ्लोएम द्वारा भोजन का स्थानांतरण होता है। चलिए सभी लोगों को कमेंट आना शुरू हो गया, सभी लोगों ने आंसर भी सही बता रहे हैं। चलिए मैं भी बता देता हूँ आप लोगों को कि इसका आंसर क्या होगा ताकि आप मेरे आंसर से मैच करा सकते हैं और स्कोर लिखते रहिए। लास्ट में आप लोगों को बताना है कि आपका कितने में से कितना मार्क्स आया। ठीक है, तो चलिए मैं बता देता हूँ आप लोगों को कि फ्लोएम द्वारा भोजन का भोजन का जो स्थानांतरण होता है स्टूडेंट, वो सुक्रोज के रूप में होता है। किसके? सुक्रोज के रूप में होता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। जितने लोगों ने ऑप्शन ए दिया है समझ लीजिए कि उनका एक नंबर बोर्ड एग्जाम में पक्का हो गया, क्योंकि ये सारे प्रश्न आपको 2021 बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेंगे, तो आप उसका आंसर बेहिचक बहुत अच्छे से इसका आंसर दे सकेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा क्लियर हो गया, क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ चलते हैं। चलिए स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर आपको होम स्क्रीन पे आ गया है। अभी क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए इसको पहले ढक लेता हूँ तो आपका दिमाग इधर चलने लगेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर ये कह रहा है यहाँ पे कि डिक्सन एवं जौली संबंधित है। मतलब बहुत ही प्यारा प्रश्न है कि डिक्सन एवं जौली संबंधित है, रसारोहण से संबंधित है कि परासरण से संबंधित है कि अवशोषण से संबंधित है कि विसरण से, बताइए। बहुत ही प्यारा प्रश्न है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए क्या होगा इसका सही आंसर कि डिक्सन एवं जौली संबंधित है, किससे संबंधित है। जल्दी से फटाफट रिप्लाई कीजिए, मैं आपके आंसर का वेट कर रहा हूँ। अब देखिए कुछ लोगों ने तो आंसर देना चालू कर दिया है, अब बहुत अच्छे तरीके से देना चालू कर दिया, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा आप लोगों का, क्योंकि आपने इतना बढ़िया से पढ़ा है कि बोर्ड एग्जाम में भी आएगा तो बहुत अच्छे तरीके से ही करके चले आएंगे आप लोग। तो जल्दी से बताइए, मैं वेट कर रहा हूँ आप लोगों का कि डिक्सन एवं जोली संबंधित है किससे। तो चलिए फाइनली मैं इसका आंसर बता देता हूँ। I hope आपने भी अच्छा ही आंसर दिया होगा इसका, और मैच करा लीजिएगा मेरे आंसर से कि आपका सही या गलत है। स्कोर लिखते रहिए कि कितना सही है कितना गलत, लास्ट में बताइएगा। चलिए मैं इसका आंसर बता देता हूँ आप लोगों को। कह रहा है यहाँ पे कि डिक्सन एवं जोली संबंधित है तो रसारोहण से संबंधित है। किससे? रसारोहण से। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा सही आंसर। जितने लोगों ने ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर दिए होंगे बिल्कुल उनका हंड्रेड परसेंट सही है। ठीक है, चलिए इसी के साथ हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। और देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फाइव ये कह रहा है कि एक बिलियन का पीएच मान पाँच है, यह बिलियन है। अगर किसी बिलियन का अगर पीएच मान पाँच हो तो वह बिलियन कैसा होगा स्टूडेंट बताइए। अम्लीय होगा कि क्षारीय होगा कि उदासीन होगा कि इनमें से कोई नहीं। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, जल्दी से बताइए क्या होगा इसका सही आंसर स्टूडेंट। जल्दी बताइए, फास्ट रिप्लाई कीजिए कि समय नहीं है, बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने हैं यहाँ पे। तो जल्दी बताइए कि एक विलियन का पीएच मान पाँच है तो यह विलियन होगा। तो फाइनली आप लोगों का आंसर आना चालू हो गया, बहुत लोगों ने सही आंसर दिया है। ठीक है, कुछ लोग मिस्टेक कर रहे हैं, फाइनली उन लोगों का भी सही हो जाएगा जब मैं आंसर बताऊंगा तो। तो यहाँ पे दिया है कि एक विलियन का पीएच मान पाँच है। तो जब भी किसी विलयन का पीएच मान अगर सात से डाउन है तो जानते हैं आप लोग सात से अगर डाउन रहेगा तो वो क्या कहलाता है, अम्लीय कहलाता है। सात से ऊपर आएगा तो क्षारीय, नेट सात रहेगा तो क्या होता है, उदासीन होता है। तो पाँच सात से डाउन है कि नहीं, तो पाँच जो है सात से छोटा होता है, तो इसलिए क्या हो जाएगा, ये अम्लीय हो जाएगा, ठीक है। तो जितने लोगों ने ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर दिए होंगे तो बिल्कुल उनका हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन सही है। आ एक नंबर उनका बोर्ड एग्जाम में क्लियर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्लियर होता हुआ इसी के साथ हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, और क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स स्टूडेंट बहुत ही प्यारा प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर सिक्स ये बोल रहा है यहाँ पे कि ताम्र ग्लांस का रासायनिक सूत्र। देखिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए जल्दी से इसका उत्तर बताइए क्या होगा कि ताम्र ग्लांस का रासायनिक सूत्र, जल्दी बताइए कमेंट करके। सी you to S की सी you two O की C U F E S two की सी you C O three. बताइए कि ताम्र ग्लांस का रासायनिक सूत्र क्या है इन चारों ऑप्शनों में से। जल्दी फटाफट कमेंट करके बताइए और मैं वेट कर रहा हूँ आपके कमेंटों का। देखिए कमेंट आना चालू हो गया बहुत सारे लोगों का, कुछ लोगों का सही आंसर तो कुछ लोगों का गलत भी आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। जब मैं आंसर बताऊंगा तो क्लियर हो जाएगा आप लोगों को, याद भी हो जाएगा, क्योंकि यह प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो क्वेश्चन ये करा है कि ताम्र ग्लांस का रासायनिक सूत्र। चलिए मैं बता देता हूँ आप लोगों का कि जो ताम्र ग्लांस का रासायनिक सूत्र होता है वो होता है सी you to S. क्या होता है? सी you to S होता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। जितने लोगों ने अगर ऑप्शन ए दिए हैं तो उनका हंड्रेड परसेंट यह क्वेश्चन क्या है, राइट है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उनकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। आज जो लोग नहीं आंसर दे पाए तो कोई दिक्कत नहीं है, आप याद ही हो गया होगा, आप तो बोर्ड एग्जाम आएगा तो हंड्रेड परसेंट कर लीजिएगा उसमें सही, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, रिवीजन करते रहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे क्लियर होता हुआ तो क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ेंगे हम। और देखिए स्टूडेंट बहुत ही प्यारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवन। अब क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर सेवन ये कह रहा है कि कौन सी धातु ठंडे जल के साथ अभिक्रिया कर लेती है। देखिए बहुत ही प्यारा प्रश्न है, कह रहा है कि कौन सी धातु ठंडे जल के साथ अभिक्रिया कर लेती है, कॉपर की आयरन लोहा की मैग्नीशियम जस्ता की सोडियम कैल्शियम। बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा, जल्दी से कमेंट करके बताइए। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है कि कौन सी धातु ठंडे जल के साथ अभिक्रिया कर लेती है, कॉपर, आयरन लोहा, मैग्नीशियम जस्ता, सोडियम कैल्शियम। बताइए जल्दी से बताइए। यहाँ पे आंसर आना चालू हो गया फाइनली आप लोगों का। I hope आप लोगों ने सही आंसर भी दिया होगा। चलिए जब ये मालूम तब चलेगा जब मैं इसका सही आंसर बताऊंगा। मैच करा लीजिएगा कि आपका सही या गलत है। सही रहेगा तो लिख लीजिएगा, ठीक है, गलत रहेगा तो याद कर लीजिएगा, समझ रहे हैं। चलिए मैं इसका सही आंसर बता लेता हूँ फाइनली आप लोगों को कि कौन सा वो धातु है जो ठंडे जल के साथ अभिक्रिया कर लेती है, तो वो है आपका सोडियम कैल्शियम, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन के क्या हो जाएगा सही आंसर। जितने लोगों ने ऑप्शन डी दिया है समझिए बिल्कुल उनका सही है, ठीक है, नो डाउट है उसमें। तो चलिए इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सेवन भी क्लियर होता हुआ, जिनको याद नहीं तो प्लीज़ याद कर लीजिए क्योंकि ये सारे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्लियर होता है, क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, क्वेश्चन नंबर आठवां ये कह रहा है कि फार्मेल्डिहाइड, फार्मेल्डिहाइड का यूपीएससी नाम है, बताइए। फार्मेल्डिहाइड का यूपीएससी नाम है, फार्मेल्डिहाइड की मेथेनॉल की एथेनॉल की एसिल्डिहाइड। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जल्दी से बताइए क्या होगा इन चारों ऑप्शनों में से इसका सही आंसर क्वेश्चन नंबर एट के लिए। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि फार्मेल्डिहाइड का आईयूपीएसी नाम पूछ रहा है, जल्दी से कमेंट कीजिए, बहुत लोगों का कमेंट आना चालू हो गया है फाइनली। चलिए तो मैं इसका सही आंसर आप लोग को बता देता हूँ, I hope आपने भी सही दिया होगा, मैच करा लीजिएगा, गलत होगा तो याद कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ फाइनली इसका जो आंसर होगा फार्मेल्डिहाइड का यूपीएससी नाम होता है मेथेनॉल होता है। क्या होता है? मेथेनॉल। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। जितने लोगों ने ऑप्शन बी दिया है समझिए बिल्कुल उनका सही है। board exam में भी आएगा तो वो हंड्रेड परसेंट सही करके आएंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट क्लियर हो गया ना। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर बढ़ चलते हैं और उसका आंसर देने के लिए हो जाइए तैयार, क्योंकि क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए दोस्तों बढ़ चलते हैं अगले क्वेश्चन के। नाइन्थ क्वेश्चन आपको हम स्क्रीन पर आ गया है और एक क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से अ असंतृप्त, देखिए बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है, निम्नलिखित में से असंतृप्त यौगिक है, बताइए असंतृप्त यौगिक कौन है? एथेन की मेथेन की एथी, एथिलीन की एथाइल एल्कोहल, बताइए। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, फटाफट इसका आंसर बताइए क्या होगा इन चारों ऑप्शनों में से इसका सही आंसर कि निम्नलिखित में से पूछा है असंतृप्त यौगिक है, बताइए कौन असंतृप्त यौगिक है इन चारों ऑप्शन में से। फटाफट आंसर दीजिए, कितने लोगों का आंसर आना चालू हो गया, बहुत लोग फाइनली इसका सही आंसर दे रहे हैं जो लोग पढ़े हैं, जो लोग नहीं पढ़े हैं अभी हाल ही से जुटे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, प्रैक्टिस इतना हो जाएगा कि उन लोगों का भी हो जाएगा, board exam में अच्छे अंक पा पाएंगे वो भी। तो चलिए फिलहाल आपको इस क्वेश्चन पर ध्यान देना है। चलिए मैं इसका सही आंसर बता देता हूँ। कह रहा निम्नलिखित में से असंतृप्त यौगिक है, ठीक है, तो कौन है वह? तो एथिलीन है। क्या? एथिलीन। एथिलीन जो है वह असंतृप्त यौगिक है, बाकी सब संतृप्त यौगिक हैं। जितने लोगों ने ऑप्शन सी दिया है बिल्कुल उनका सही आंसर है, नो डाउट है, हंड्रेड परसेंट सही उनका है। और यह क्वेश्चन नाइन्थ क्लियर हो गया हो तो हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए कितना प्यारा प्रश्न है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब क्वेश्चन नंबर टेन क्या बोल रहा है यहाँ पे कि यहाँ पे सिस्ट एपिन, देखिए कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि सिस्ट एप्सिन एंजाइम क्रिया करता है। बताइए जो सिस्ट एप्सिन एंजाइम है वो क्रिया करता है, प्रोटीन पर कार्य करता है कि स्टार्च पर कार्य करता है कि वसा पर कि लवणों पर, बताइए। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट, इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो जल्दी से बताइए क्या होगा इसका सही आंसर कि स्टेप्सिन एंजाइम क्रिया करता है। बताइए इन चार ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन होगा, मैं वेट कर रहा हूँ आप लोगों का। फाइनली कितने लोगों का आंसर बिताना चालू हो गया है फाइनली, और जो लोग नहीं दे पा रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है 2021 board exam के लिए। अभी मैं आंसर बताऊंगा तो क्लियर हो जाएगा और उसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। इससे आपको बेहतर अवसर नहीं मिलेगा क्योंकि board exam नज़दीक है। अब, अब ये लास्ट रिवीजन चल रहा है आप लोगों का, इसके बाद तो आठ मई से आप लोगों का board exam start होने वाला है। तो आप क्लियरली समझ लीजिए इस क्वेश्चन को कि सिस्ट एप्सिन एंजाइम क्रिया करता है। चलिए मैं बता देता हूँ इसका आंसर कि क्या होगा, आप लोग मैच करा लीजिएगा। तो सिस्ट एप्सिन एंजाइम क्रिया करता है तो वसा पर कार्य करता है, किस पे? वसा पे। तो जितने लोगों ने इस क्वेश्चन नंबर दसवें का ऑप्शन सी दिए बिल्कुल उनका आंसर सही है, नो डाउट है इसमें क्वेश्चन नंबर दसवें में उनका बिल्कुल सही आंसर है। तो I hope आपको क्वेश्चन ये दसवां क्लियर हो गया। तो इस वीडियो में मैंने टोटल कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट, दस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के मैंने टेस्ट आप लोगों से लिया आप बताइए कि दस में जो बंदा दस में कर लेगा ये पूरा टेस्ट को क्वालिफाइड समझिए कि बोर्ड एग्जाम में जो Science के आएंगे बहुविकल्पी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, उसमें एक परसेंट दिक्कत होने वाली नहीं है, बहुत अच्छे से करके चले आएंगे, ठीक है। तो चलिए इसको बताइए कि दस में से कितने अंक आपको मिले हैं। आप, आ, आपको स्कोर इसको जरूर बताना है इसको, ताकि हमको भी मालूम चलेगा कि हाँ तैयारी कैसी चली आप लोगों को। और वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के यहाँ भी शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी इस टेस्ट को दे पाएँ अच्छी तरीके से। चलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।